जैहिन दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल जिसका नाम है हिम आयूर्वेड आज हम बात करेंगे सर्दियों में कौन सी क्रीम लगानी चाहिए दोस्तों सर्दियां आते ही लोग इंटरनेट पर इन सवालों की जबाब तलासना शुरू कर देते हैं क्योंकि इस सर्द बरे मौसम में स्किन बहुत ज्यादा रूखी हो जाती है फिर चाहे वह हाथ पैर या चेहरे की स्किन हो सूखे पन के कारण इसके फटनी की समस्या भी बढ़ जाती है इसका प्रमुक कारण है सेंटरल हेटिंग और इस मौसम में पसीना ना अना सर्द हावाओं के कारण हमें पसीना नहीं आता और जब ठंडी हवा तोचा पर पड़ती है तो तोचा में रूखापन और खिचाव आने लगता है बहीं सर्दियों में आप हमेशा सेंटरल हेटिंग में रहते हैं ये आपकी स्किन की नैच्रूल नमी को चुरा लेता है जि में एक ऐसी क्रीम की ज़रूर पड़ती है जो तोचा को मॉइस्टराइज कर इसके रूखेपन को ठीक कर सके दोस्तों आज के इस पीडियों में हम आपको सर्दियों के मौसम में तोचा को चमकदार बनाए रखने के लिए कुछ बेस्ट विंटर क्रीमों के बारे में बतान कारी देंगे और हां दोस्तों वीडियो को अंतक देखें यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बैल के आईकान बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको ऐसी और ने ने जानकारिया मिलती रहे तो चलिए दोस्तों आप बा बेस्ट फेस क्रीम मानी जाती है यह एक कॉस्मेटिक ब्रांड है वी एल सी सी की लिकुरस कोल्ड क्रीम सुस्क और सामाने तोचा वाले लोगों के लिए सर्थियों के लिए अच्छी साती है केसर एलोवेरा जोजबा ओयल जैतुन का तेल बिटामिन ए अंगूर की बीज के अर्ग और गुलाब की पंखडियों से सम्रिद या क्रीम तोचा को सूखे पन और रूखे पन से बचाती है इसमें माजूद नैच्छूल ओयल मौस्टराइजेशन प्रदान करने के साथ बिटामिन ए कॉम्पलेक्शन को भी बढ़ाता है यह विंटर क्रीम एस पीएप 20 सं कबर के कार्म सर्दियों के लिए बैस्ट कोल्ड क्रीम मानी जाती है ऑनलाइन इस क्रीम की किमत लगवग 115 रुपए के आसपास है पॉंड्स मौस्ट्राइजिंग कोल्ड क्रीम पॉंड्स मौस्ट्राइजिंग कोल्ड क्रीम की मदद से आप सर्दियों में तोचा के सूखे पन से छुटकारा पा सकते हैं इस क्रीम में सोया प्रोटीन सूर्ज मुखी तेल और स्किन लिपिड का अच्छा मिसरन होता है जो आपकी तौचा को सर्दियों के कारण एक गुलाबी चमक पदान करने में मदद करता है जिससे सर्दियों में भी आपकी तौचा पर सर्दियों में रोजाना चहरे पर नेविया मौस्टराइजिंग कोल्ड क्रीम का उपयोग बहुत अच्छा होता है खासता है या ओली स्किन के लिए बैस्ट मौस्टराइजिंग क्रीम है जो ना केवल सुरक्सा देती है बलकि सर्दियों में फटी तौचा को भी राहत पद सर्दियों में इसका इस्तेमाल तौचा के साथ साथ भटे होंटों पर भी कर सकते हैं बाजार में इस क्रीम की केमत लवग 180 रुपय के पासपास होती है वायटिक मौनिंग नेक्टर दोस्तों वायटिक या कोल्ड क्रीम स्किन के लिए बहुत ही पौस्टिक मानी जाती है इ या क्रीम चेहरे के नैच्रल आयल को बापसलाने में हमारी मदद करती है जिससे सर्दियों में चेहरे की खुई नमी लौट आती है इसमें SPF 30 होता है इसलिए या सन क्रीम का भी काम करती है बाजार में इस क्रीम की केमत लवग 130 रुपय के आसपास है डव रिच को म bess के लिए जाने जाती है एक मसाज क्रीम की रूप में या अच्छा काम करतीआ सेंस्टी सकिन बालों के लिए या बैस्ट क्रीम मानी जाती है इस क्रीम को आप सर्दियों के दिनों में अपने पूरे स्रीम में लगा सकते हैं इसके लावा लोर लेग्स कोहुनी हाथ और गुटनों के सूखेपन को दूर करने के लिए इस क्रीम को सर्दियों में जरूर लगाना चाहिए मार्केट में इस क्रीम की किमत लवग 150 रुपया के आसपास है हिमालिया हर्वल बिंटर डिफेंस मौस्टराइजिंग क्रीम हिमाले की इस क्रीम को सर्दियों के मौसम को देख यह जाना जाता है यह कोल्ड क्रीम सुस्क तवचा वालों के लिए अच्छा ऑप्सन होती है इस क्रीम में वाइट जर्म मौजूद होते हैं जो आपकी तवचा को परवरनियक सती से बचाते हैं इसमें जोजबा और ऐलमंट का ओईल भी मिला होता है जो सर्दियों में होने वाली स्कीन से रहत दिलाता है बाजार में आपको या क्रीम लगवग 120 रुपय के आसपास मिल जाएगी ब्लीस ऑफ अर्थ कोल्ड क्रीम इस क्रीम में मौजूद सिया वटर को कोल्ड कंप्रेस्ट मैथर्ड से निकाला जाता है यही वज़ा है कि या क्रीम सर्दियों म में सुखी फटी तवचा फटी एडियां सुखे होंट जुरियां महीन रेखाएं खिंचाओ के निसान सुखे द्रारवाले नाखून और ब्यूटी कल्स के लिए बहुत अच्छा काम करती है इसके अलावा सर्दियों में होने वाले सन बन को दूर करने में भी ब्लीस ऑफ कोल्ड क्रीम बेहतर मानी जाती है मार्केट में इस क्रीम की कीमत लवग 375 रुपय के आसपास है दोस्तों उमीद करता हूं कि वीडियो को आपने अंतग देखा होगा और आप इस जानकारी का लाप उठाएंगे यदि आप इससे सबंदित और जानना चाते हैं तो कोमेंट सेक्शन में जरूर बताएं हमें आपके कोमेंट का इंतजार रहेगा ताकि इससे सबंदित लेटस्ट वीडियो आपके लिए लाते रहें यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आईकॉन बटन को भी प्रेस कर लें दोस्तो आज के लिए बस इतना ही जल्द मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद